नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका अपने YouTube channel simple pharmacy study में। दोस्तों आज के इस वीडियो में दिमाग से जुड़ी हुई समस्याओं को ठीक करने वाली एक tablet है जो कि है olanzapine tablet. ये जो olanzapine tablet है ये दवा का मूल नेम है। मेडिकल स्टोर पे इसके कुछ पॉपुलर ब्रांड्स नेम आते हैं जिसमें से oleanz tablet आपको मिल जाती है, काफी ज्यादा पॉपुलर है। ये जो दवा है 2.5 mg, 5 mg, 7.5 mg, 10 mg, 20 mg की अलग अलग स्ट्रेंथ में देखने को मिल जाती है। इस दवा के बारे में पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देंगे, जैसे कि ये दवा आखिरकार है क्या, किन किन समस्याओं में पेशेंट को दी जाती है, कैसे लेना रहता है, कितना डोज दिया जाता है, इसके साइड इफेक्ट क्या कुछ आते हैं। पूरी जानकारी पाने के लिए वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें। साथ ही अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपना प्यार जरूर दिखाएं। बात कर लेते हैं दोस्तों, ये जो olanzapine है ये दवा आखिरकार है क्या। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये बेसिकली एटिपिकल एंटीसाइकोटिक क्लास की दवाई है। बात कर लेते हैं इस दवा का उपयोग आखिरकार किन किन समस्याओं को ठीक करने के लिए किया जाता है। तो दोस्तों जो सीजोफ्रेनिया होती है उसके पॉजिटिव और निगेटिव सिम्टम्स जो होते हैं उसको ये दवा इंप्रूव करने का काम करती है, यानी कि सही करने का काम करती है। अब आप पूछेंगे ये जो सीजोफ्रेनिया है इसका मतलब क्या होता है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, सीजोफ्रेनिया एक क्रोनिक मस्तिष्क विकार है। जब सीजोफ्रेनिया सक्रिय होता है तो लक्षणों में भ्रम, मतिभ्रम, अव्यवस्थित भाषण, सोचने में परेशानी और प्रेरणा की कमी व्यक्ति को महसूस होती है। हालांकि उपचार के साथ सीजोफ्रेनिया के अधिकांश लक्षणों में दोस्तों काफी ज्यादा सुधार होता है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों ये जो पॉजिटिव सिम्टम्स और निगेटिव सिम्टम्स हैं ये आखिरकार क्या होते हैं। तो दोस्तों बात करें पॉजिटिव सिम्टम्स की तो इसमें व्यवहार या विचारों में कोई भी परिवर्तन, जैसे कि मतिभ्रम या फिर भ्रम हो जाना। इसके अलावा निगेटिव सिम्टम्स की बात करें तो आ, लोग आसपास की दुनिया से पीछे हटते दिखाई देते हैं दोस्तों इसमें, जैसे कि वो जो है किसी से मिलना नहीं चाहते, सोशल इंटरेक्शंस में उनका कोई भी इंटरेस्ट नहीं रहता। इसके अलावा दोस्तों इमोशनलेस हो जाते हैं, तो वहां पर इस दवा को दिया जाता है। यह दवा काफी ज्यादा फायदेमंद है। अगली जो कंडीशन है दोस्तों वह है मेनिया। बात करें मेनिया की तो इसमें व्यक्ति पल भर में बहुत ज्यादा खुश हो जाता है और अगले ही पल बहुत ज्यादा उदासी महसूस करता है। और मैं बात करूं तो ये बेसिकली बाईपोलर जो है बीमारी की वजह से होता है, तो वहां पर इसका उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों यही इसके मोटे मोटे फायदे हैं जो कि मैंने आपको बता दिया। हो सकता है डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से किसी दूसरी कंडीशन में भी इस दवा को आपको दें। बात कर लेते हैं इस दवा को कैसे लेना है और कितना डोज लेना है। तो दोस्तों इस दवा को आप खाना खाने से पहले या फिर खाना खाने के बाद ले सकते हैं। बात करें इसके डोज के बारे में तो वो पेशेंट की कंडीशन, उम्र, एज पे डिपेंड करता है। 5 mg से लगाकर 20 mg जो है पर डे डॉक्टर आपको दे सकते हैं। बात कर लेते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में तो इसमें आपका मुंह सूखना ये दवा लेने के बाद, कॉन्स्टिपेशन हो जाना, इसके अलावा आपका वजन भी बढ़ सकता है, साथ ही साथ प्रोलैक्टिन का लेवल भी बढ़ सकता है। ये इसके मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट हैं। इसमें से या फिर इसके अलावा कोई भी साइड इफेक्ट दिखाई दे तो फर्दर इस दवा का उपयोग नहीं करना है, साथ ही साथ आपको अपने डॉक्टर से संपर्क करना है। तो दोस्तों यही था आज का वीडियो olanzapine tablet के बारे में। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर, बाय।